सदारती ऑर्डिनेंस के बाद चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का अहम इजलास आज होगा। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस नाफिज होने के बाद जस्टिस मुनीब अख्तर 3 रुकनी जजेस कमेटी से बाहर हो गए थे। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जस्टिस अमीनुद्दीन खान को कमेटी रुकन नामजद किया था। जस्टिस अमीनुद्दीन खान सीनियरिटी लिस्ट में 5वें नंबर पर हैं। नई कमेटी के पहले इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह ने मसरूफियात के बायस शिरकत न की। जस्टिस मंसूर अली शाह की अदम शिरकत के बायस इजलास बगैर कार्रवाई पीर तक मौखर किया गया। वफाकी हुकूमत का रवां माली साल मिनी बजट आने का इशारा। वज़ीर मुमलिकत बराए उमूर ख़जाना अली परवेज़ मलिक कहते हैं, IMF के अहदाफ पूरे करने हैं तो ऐसा किया जा सकता है। ख्वाहिश तो नहीं, लेकिन अगर अहदाफ के अदाद शुमार पूरे ना हुए तो मिनी बजट की सिमत में जा सकते हैं। अगर IMF का फ्रेमवर्क लेकर आगे चलना है तो क्या हम हाथ खड़े कर दें, मुल्क को दिवालिया होने दें? दुनिया के मालियाती इदारे पाकिस्तान के लिए दरवाजे खोल रहे हैं। पाकिस्तान की रेटिंग बेहतर होंगी और हम बाज़ाब्ता IMF programme में जाएंगे। आम आदमी महंगाई और बदअमनी से तंग आ गया। मौजूदा असम्बली में आवाम के नुमाइंदे नहीं हैं। रहनुमा PTI Asad Qaiser कहते हैं, हम असम्बली में अपना अपोजिशन का रोल अदा कर रहे हैं। हुकूमत हमारी मखसूस नशिस्तें छीनने की कोशिश कर रही है। ये अदलिया के अहकामात की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। कोर कमेटी इजलास में आइंदा का लाया अमल तय करेंगे। जलसों के लिए मैदान भरने की कोशिश के बजाय अवाम की मुआशी हालत बेहतर करने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत हाल पर बयान। कहा, जलसे 2028 में करेंगे, अभी अवाम से किए वादे पूरे करने के लिए मेहनत करने का वक्त है। मुआशी बहाली सियासी इस्तेहकाम से जुड़ी है। सियासी इंतशार का मतलब अवाम को रिलीफ देने के अमल को मुतासिर करना है। गाली गोली, इंतशार और फिसाद से मईशत बेहतर होगी ना मुआशरत। हर सूबा, हर इदारा अवाम के मसाइल के हल में अपना किरदार अदा करे। सियासी अफरा तफरी में कौम और मुल्क का बहुत वक्त ज़ाया हो चुका। मजीद वक्त ज़ाया करना मुल्क कौम के मफाद में नहीं। खुशी है जदीद टेक्नोलॉजी में दोस्त आगे बढ़ रहे हैं। दोस्त कोशिश कर रहे हैं मुल्क को आगे बढ़ाने की। मुल्क भर में इज़्तिराब है, शहरी खुद को गैर महफूज समझ रहे हैं। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का तकरीब से खिताब। कहा, कहीं दहशतगर्द सरगर्म है तो कहीं स्ट्रीट क्रिमिनल्स। तब्दीलियों से इसी वक्त फ़ायदा उठा सकते हैं जब ज़माने के साथ चलें। इस वक्त सियासी तशवीश है। यहाँ ना इदारे महफूज हैं ना आइन। हर इदारा दूसरे के खिलाफ काम कर रहा है। एक एक इदारा कमजोरियों की तरफ जा रहा है।
जलसे भी हमने करने हैं इंशाअल्लाह। आने वाली इतवार पे मियाँवाली में जलसा होगा। मियाँवाली वालों तैयार हो जाओ, इंशाअल्लाह मैं आऊँगा, वहाँ पर मैं जलसा करूँगा आप लोगों के दरमियान में, और भरपूर तरीके से हम इनको बताएंगे कि जलसा क्या होता है इंशाअल्लाह।
आइंदा इतवार को मियांवाली में जलसा करूंगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ali amin gandapur का ऐलान। वीडियो लिंक पर खिताब में कहा, मियांवाली के बाद पिंडी में जलसा करेंगे। पुरअमन एहतजाज में मेरे लोगों पर जुल्म हुआ, मेरे लोगों को शहीद किया गया, इसकी माफ़ी कौन मांगेगा? बार बार मुआफ़ी की बात हो रही है, मुआफ़ी किससे मांगू और क्यों? पहले मुझसे माफ़ी मांगे। बानी PTI को गिरफ्तार करने वाले माफ़ी मांगे। IG Punjab ज़िले शाह के कत्ल की माफ़ी कौन मांगेगा? माफ़ी ज़र्फ वाले लोग मांगते हैं, हम पहले हर जुल्म पर माफ़ी मंगवाएंगे। लाहौर का जलसा फ्लॉप था, सबको पता है जलसे में कितने अफराद थे। अली अमीन अदाकारी करते हुए नजर आए, ट्रकों के शीशे क्लाशनकोव से तोड़ रहे थे। वफाकी वजीर अमीन मुकाम कहते हैं वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा नौजवानों को गुमराह कर रहे हैं, इनकी तरजीहात में खैबर पख्तूनख्वा के अवाम शामिल नहीं। अवाम की फलाह बहबूद और तरक्की के लिए वजीर आला के पास वक्त ही नहीं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा रियासत को मान ही नहीं रहा। ये होता कौन है जो अफगान तालिबान से मुज़ाकरात की बात करे। जनूबी खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त नो गो एरिया की सूरत हाल। DI Khan, Tank, Bannu, Lakki Marwat, Kohat, Hangu में हुकूमती रिट खत्म हो चुकी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं विफाक के खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को दिए 600 अरब रुपए कहाँ गए? NFC के तहत मिलने वाले पैसे PTI हुकूमत खा गई। सूबाई असम्बली का इजलास फौज के खिलाफ तकारीर के लिए बुलाया जाता है। आज भी KP में वजीर लड़ रहे हैं। इन्होंने पुलिस को फौज और रियासत के खिलाफ खड़ा किया। 13 में मुज़ाकरात करने क्या कोई वजीर गया? सवाल यह है कि सूबा दूसरे मुल्क से बराह रास्त बात कर सकता है। हुकूमत आईनी तरमीम पर एतराज़ दूर करने के लिए तैयार है, बिला जवाज़ मुखालफत की परवाह नहीं। वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, आईनी तरामीम अवामी मुफाद का मामला, इसे सियासत की भेंट ना चढ़ाया जाए। आईनी अदालत आज का नहीं, 30 साल पुराना मुतालबा है। PTI अल ख्वारिज में शामिल हो चुकी, कौम ने समझते हुए मुस्तरद कर दिया। वो वक्त दूर नहीं जब फितना दफन होगा और मुल्क तरक्की करेगा। ali amin gandapur जराइम पेशा शख्स कौम मुस्तरद करे। जिस सूबे का वज़ीर आला खुद क्लाशनकोफ उठाकर तशद्दुद परवान चढ़ाए, वहाँ अमन की तवक्को नहीं।
लाहौर जलसे के बाद PTI के 487 मुतहरिक कारकुनों और रहनुमाओं की नज़रबंदी के अहकामात वापस। नज़रबंदी के अहकामात लाहौर पुलिस की दरख्वास्त पर DC Lahore ने जारी किए। अहकामात DC Lahore की हिदायत पर ही मनसूख भी हुए। पुलिस ने जलसे के दौरान 100 से ज़ायद कारकुनों को हिरासत में लिया। नज़रबंदी के अहकामात वापस लिए जाने पर तमाम अफराद को रिहा किया जाएगा। ali amin gandapur सोचे समझे प्रोग्राम के तहत जलसे में ताखीर से पहुंचे ताकि तकरीर न करनी पड़े। ख्वाजा आसिफ कहते हैं जिन्होंने तकरीर करनी होती है वो हर कीमत पर पहुंचते हैं। कुछ पिछली तकरीर की माफी तलाफी वजह है कि सारी बड़कें ज़ाया हो गई। लश्कर आया ना ali amin gandapur की तकरीर हुई। मुल्क भर में MD CAT के इम्तिहानात। क्वेटा में नकल करते 22 तालिबात और 21 तलबा गिरफ्तार। PMDC से नकल करने वाले तलबा की तफसील और लेटर तलब। करक में भी पुलिस का मकामी हॉस्टल पर छापा, 8 अफराद गिरफ्तार। गिरफ्तार अफराद का MD CAT पर्चा आउट करने में मुलव्विस होने का शुबा। तफ्तीश के लिए थाना सिटी मुंतकिल। मुतादिद सेंटर्स में नाकिस इंतजामात, वालदैन दिन भर रुलते रहे, उम्मीदवारों को दुश्वारी का सामना। लाड़काना में टेस्ट बदनज़मी का शिकार, तलबा और वालदैन सरापा एहतजाज। तलबा का SSP की गाड़ी रोककर एहतजाज। पुलिस एहलकार तलबा को धक्के देकर हटाते रहे। कराची में MD CAT का पर्चा मुबैना तौर पर टेस्ट से कबल लीक, सोशल मीडिया पर वायरल। पेपर लीक होने पर वालदैन और तलबा परेशान। वालदैन का कहना है अगर पेपर में ऐसे ही सवालात पाए गए तो हम सख्त एहतजाज करेंगे। खदशा जाहिर किया था पेपर लीक हो सकता है। डॉ इंतजामिया की सोशल मीडिया टीम ने वायरल पेपर को बेबुनियाद करार देकर मुस्तरद कर दिया। चंद IPPs का गलत कॉन्ट्रैक्ट की वजह से बगैर बिजली पैदा किए हुकूमत पाकिस्तान से अरबों रुपए वसूल किए जाने का इंकशाफ। IPPs की जानिब से गलत कॉन्ट्रैक्ट का खमियाजा हुकूमत पाकिस्तान को भुगतना पड़ रहा है। ज़राए के मुताबिक IPPs ने बांग्लादेश और वियतनाम के मुकाबले में पाकिस्तान में इसी गुंजाइश के विंड्स प्लांट 4 गुना महंगे लगाए। पाकिस्तान में कोयले के ज़खायर के बावजूद IPPs बिजली पैदा करने के लिए इम्पोर्टेड फ्यूल पर इन्हिसार कर रही है। इन इकदामात की वजह से महंगी बिजली पैदा हो रही है। IPPs ने जितना इम्पोर्टेड फ्यूल दरामद किया उतनी बिजली पैदा नहीं की और हुकूमत से अरबों रुपए की सब्सिडी भी हासिल की। हुकूमत पाकिस्तान ने टैक्स ड्यूटी और इंश्योरेंस की मद में भी IPP मालिकान को सहूलियात मुहैया की। IPPs हुकूमत पाकिस्तान के बेपनाह इसरार के बावजूद फोरेंसिक ऑडिट से गुरेजा। तमाम अखराजात बर्दाश्त करने के बावजूद कॉन्ट्रैक्ट की मुद्दत खत्म होने पर प्लांट्स हुकूमत पाकिस्तान की मिल्कियत में नहीं होंगे।
नैब की 25 साल तारीख में एक ही प्रोजेक्ट में बड़ी रिकवरी। एलामिया के मुताबिक कौमी खजाने को BRT Peshawar से 168 अरब रुपए से जायद की बचत। नैब खैबर पख्तूनख्वा ने BRT में बिलवास्ता रिकवरी की। बैनुल अक़वामी अदालत से कॉन्ट्रैक्टर्स का 31.5 अरब रुपए का दावा भी खारिज करवाया। BRT Peshawar मंसूबे की तहकीकात का आगाज 2018 में हुआ। पंजाब में सब्जियों की काश्त बढ़ाने के लिए कोऑपरेटिव फार्मिंग मुतारिफ कराने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास में ट्रांसफॉर्मिंग पंजाब एग्रीकल्चर के लिए सिफारिशात का जायजा। सब्जियां उगाने पर बीज, खाद, इरिगेशन और सोलराइजेशन पर सब्सिडी मिलेगी। पंजाब में 2000 एकड़ पर बेमौसमी प्याज और टमाटर की काश्त का प्रोजेक्ट लॉन्च किया जाएगा। ऑफ सीजन काश्त से पंजाब में 6 माह प्याज और टमाटर मुकामी तौर पर दस्तयाब होने से मसनूई महंगाई नहीं होगी। पंजाब भर में एग्रीकल्चर मशीनरी रेंटल सर्विसेज शुरू करने की मंजूरी। जदीद ज़रूरी मशीनरी किराए पर मुयस्सर होगी। 67 से जायद मकामात और ज़रूरी मशीनरी के इंतखाब के लिए ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप कायम। FBR की फुर्तियां, टैक्स के लिए मरहूमीन को भी ना बख्शा। उमर अयूब के मरहूम वालिद को भी टैक्स नोटिस भेज दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने एक्स पर अपने बयान में कहा कि टैक्स इकट्ठा करने वाले इदारे की काबिलियत पर जरा गौर करें। मेरे वालिद गुज़श्ता साल फौत हो चुके, FBR ने उन्हें भी टैक्स नोटिस भेज दिया। उमर अयूब ने तंज करते हुए कहा, मिस्टर चेयरमैन FBR और कुछ ना करने वाले अफसरान, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। जो लोग इस दुनिया से चले गए उन्हें तो सुकून से रहने दें। अपना हक मुज़ाहमत करके छीनना पड़ेगा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, मुल्क 77 साल का हो गया, एक बाजू हमसे जुदा हो गया था। बांग्लादेश के लोगों को धोखा दिया गया, उन्हें कहा गया अलहदा होकर ज्यादा आजाद हो जाएंगे। मसला हुक्मरान तबके का है जिसकी कोई कौम और ज़बान नहीं होती। वहां के लोगों ने कहा हमें भारत का गुलाम बना दिया, लोग खड़े हुए। इस दौरे गुलामी को वहां के लोगों ने तब्दील कर दिया। पाकिस्तान के जो हालात हैं इसमें हुक्मरानों को एयरलिफ्ट मिलेगी भी या नहीं? नवाब अकबर बुगटी ने ही लड़ाई का आगाज किया था, इस बात को गलत रंग दिया जा रहा है। रियासत ने जंग का आगाज किया। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा, ये जरूरी नहीं हक के साथ अक्सरियत होगी। पाकिस्तान के खिलाफ मुनज़्ज़म साजिश के जरिए अवाम में मायूसी फैलाई जा रही है। सियासत रियासत से अहम नहीं होती। मुज़ाकरात के हवाले से कंफ्यूजन है, देखना है मुज़ाकरात करने किसके साथ हैं।